हेलो बच्चो चलिए हम एक बहुत ही इंपॉर्टन को सॉल्ट कर लेते हैं जो हमेशा आपके एक्जाम में अक्सर आही जाता है ठीक है देखें क्या लिखा हुआ है एक रेक्टेंगुलर रूम एक रेक्टेंगुल शेप का रूम है है विंग लेंथ जिसकी लेंथ कितनी है 10 मीटर एंब्रेथ कितनी है 8 मीटर ठीक है तो देखें हम आप माल लेते हैं कि यह एक रूम है रेक्टेंगुलर शेपर यहाँ पे अंदर है इसकी लेंथ कितनी है 10 मीटर ऐसकी ब्रेथ कितनी है 8 मीटर आप क्या कह रहा है इस सराउंडेट बाइद वरांदा विच इस 2 मीट इसके जो है किनारे जो है जितने वरामदा है जो कि टू मीटर चौड़ा है तो देखे टू मीटर चौड़ा है यहां पर यह देखे टू मीटर यहां पर टू मीटर यहां से अगर देखे तो इसकी चौड़ाई कितनी टू मीटर होगी न तो यह कितना टू मीटर चौड़ा है find the area of veranda veranda की area निकालना है area मैंने क्या बताया था कि जितनी जगा को ये cover कर रहा है अगर room का area देखें तो ये तनी जगा को cover कर रहा है room ठीक है अगर ये बाहर वाले area को देखें इसका बाहर वाले का इसको हम देते हैं A, B, C and D ये जो बड़ा rectangle है उसका area अगर देखें तो वो पूरा इसको cover करेगा यहां से यहां और यह पूरा अंदर तक है ना पूरे अंदर वाले चीजों को पूरे space को cover करेगा ठीक है निकलने हमें लेकिन हमें निकालना क्या है इस वरामदे का area किसका निकालना है इसका देकि मैं इसको shade कर दे रही हूँ इस वरामदे का area कैसे निकलेगा हम पहले इस बड़े वाले rectangle का area निकालेंगे और उसमें फिर एक छोटे वाले rectangle के निकालके उसको minus कर देंगे तो हमारे पास यह बचेगा ठीक है एरिया ओफ रेक्टेंगल एरिया ओफ रेक्टेंगल क्या होता है एल मुलिटिप्लाइबाइबाइब बी मतलग लेंद इंटू ब्रेथ लेंद कितनी दी हुई थी लेंद यहां देख लीजिए लेंद इस छोटे वाले के लिए एयरिया अफ रेक्टेंगल स्फ की देदे रहे हैं किसका रेक्टेंगल यहां पर दे देद है ए एफ जी एच एरियो आफ रेक्टेंगल किसका ईसीतते सब्सक्राइब्लत लेंद ब्रेख लेंद Rेंभेश की जाहेँ 8 meter है अब यहां पर रख दीजिए 10 meter multiply 8 meter कितना आजाए का अंसर 80 meter square ठीक है अब यहां ध्यान दीजिए अब बड़े वाले rectangle का हेरे निकालेंगे बड़े वाले rectangle का जो rectangle कौन सा है A, B, C and D का इसकी length कितनी है length आप निकालें इसकी length क्या हो जाएगी यहां से यहां तक क्या है 10 cm है और यह बड़े वाले length कितनी होगी यहां से 2 एड़ हो जाए क्योंकि इसकी जो वरामदा है उसकी चुड़ाई कितनी ही 2 meter यहां से भी देखिए इसकी वरामदे की कितना हो जाएगा इसकी लेंद 14 मीटर इसकी ब्रेथ अगर देखें मतलब यह पूछ रहा है यहां से यहां तक कि डिस्ट्रेंस पता है है हमें 8 है और यहां पर यह धी क्या है और यह वह 2 क्योंकि यह वह ना है 12 meter किसका area निकाल लेते हैं area of rectangle कौन सा rectangle किस field का A B C D का rectangle निकाल ले जो की length into breadth होता है निकाल लिख देते है length कितनी है 14 meter और breadth कितनी है 12 meter length और breadth का multiply करेंगे जब तो आजाएगा 168 meter square ठीक है ये तो हमें छोटे वाले अंदर के room का area निकल लिए और फिर ये बाहर वाले का हमने बड़े का लिया पूरे का उसमें से इतनी इतना ये वाला निकाल देंगे rectangle तो ये बरामदे का area निकल जाएगा तो area of क्या लिखेंगे हम लोग यहां पर area of veranda इस इकल्टी क्या हो जाएगा area of rectangle कौन सा बड़ा लिखें a, b, c, d में से area of क्या minus कर देंगे area of rectangle ये वाला e d, f, d, h का ठीक है ये separate कर दीजिए इसको यहां से ठीक है अब ध्यान दीजिए यहां पर area of a, b, c, d कितना है 168 meter square देखें यहां पर area of a, b, c, d 168 meter square area of ये छोटा ला जो room कर रेक्टेंगल area था वो कितना है 80 meter square 80 meter square जब इन दोनों को minus करेंगे तो 88 meter square इसका area मिल जाएगा जो कि वरामदा का area है ये हमारा क्या जाएगा answer ये बहुत important question है इसको आप ध्यान से समझें जब भी हमें तो अक्तर題 के दिए बहुत भीएं, तो Roger निकालना होता है वरामदा ही निकालना होता है Kai वर्टे का मतलब ये यहां पर निकालना है इसका इसके ये ग्रीनמע कि तो तो यह이면 draft is करेंगे और बढ़ेवाले मेंसे छोटे वाले रेक्टेंगल को माइनेक कर देंगे तो हमें जो मिल जाएगा वह बाराम देका एरय बिल जाएगा जिसका इसका सुआ ठीक है आइवोग किए आपको ये कुश्च्ँन समझ ने आ गया होगा आपको ये और ये आप जो है इस question इस तरह के questions को और भी solve करेगा जिसे कि आपके सारे doubt clear हो जाए ओके thank you बेटा